हलो और वेल्कों गाइज शेयर कुन चैनल अभ्याज भूले तो गाइज कर हम लोगों ने कॉंसप्ट और डाप्मेंट पढ़ा था आज हम थोड़ा उससे आगे पढ़ने चाह रहे हैं उससे पहले गाइज अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्रीस कर देजिए और साने साथ बैल आइकन को भी पैस कर देजिए थाकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहने पहुन स अब आप बोलेगे कि कल हम और इस चीज को पढ़ चुके थे कि जो कहा था कि कॉंसर्ट रॉप्लप्मेंट है वही चीज इसको कंसिडर करता है और उसके बाद हमने कैनलप्रस्टिक्स और डवलप्मेंट भी बढ़ा था पर गाइस एक चीज याद रखिए जब हम किसी ची क्या कह रहा है तो वही कॉंसर्ड को निया है जाफ कर रह रहा है तो सब्सक्तिक अधर कंच्षे स्वेयंट ऐसे ऊगर्री के श्वार शंब ने शॉसन्द म्ना चलता हूँगक्षा पॉजिटिव तब उसे कहेंगे कि विकास हो रहा है किसे पालग करेंगे इसी चीज को आज हम कंटीनियू करते वे हम लोग बात करेंगे कॉंसार्ट हम बेसिक आपको कल बता चुके थे बट इस साइम पर जो हम क्लियर करने जा रहे हैं वो है इसके डाइमेशन तो जब आपके पास कोशिन लिखनी के लिए आएगा तब आपको किस तरीके से ट्रीट करना है वो चीज में लास्न आपको जब कंप्लीट यो डॉपिक उज रहेगा तब आपको बताऊंगे पर फिलहार अभी जो हम पढ़ते चले जा रहे हैं उसको सीक्वेंस में आप जो सबसे वहले आपने लिखा concept of development यानि विकास की अवधारणा तो उसके बाद next point जो हमने पढ़ा था वो क्या था? क्या था गाई? दूसरा क्या था? दूसरा point अभी लक्षन characteristics of development ठेक है? अचो तीसरा point अब हम पढ़ने जा रहे हैं हम लोग पढ़ने जा रहे हैं dimensions of development ठेक है? तो dimensions of development क्या कहता है गाई? जिस भी दिशां में विकास हो रहा है उन दिशां को बाट दिया जाए है अगर हम विकास को अलग अलग शेत्रों में बाट दें तब क्या क्या effect किस किस direction में देखने को बिल रहा है वो जीन हम आरा हम से easily study कर सकते हैं ठीक है गाई? तो easily study करने के अगरे आपने directions को किने पाट में पाट दिया और development को किने शेत्रों में पाट दिया एक बच्चे के 6 यह basics है और इसके भी सब पाट हो सकते हैं फिलहाल जो brain है जो main focus है जो main branches है वो यह 6 है सबसे बहुता चोगाई आपको दिखाए देगा है सबसे पहला पी बता रहा है इसको याद करने का ट्रेट था PC and less P यानि physical C यानि cognitive M यानि motor L यानि language यानि language जिसको आम बोल सकते हैं E for emotional as for social तो एक तरह से यह guys explain करते हैं यहां पी बहुत चोंटे word में लिखावाए यहां समरी करके लिखावाए बड़किसे पूरा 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 में explain करूंगे यह इतना चो explain करूंगी कि आपको सच्छे से समद सकें और जब आपको question दिखने के लिए आए तो आपक दिखने कर पाईया था किव अगर बालते हैं उसके सापके झाले उनगर बुच घोड़ा था है कि इस उसले के आवड़ा बालते हैं चोटा सा बच्छा है जब उसने जन्द है घर बढ़ना शुगता उननला है उसके साटी जामी तो गैनियों उसके लोगों पूरी भी में हम उते है। छोटे हाथाया देर देर बढ़ा होता चला जाता है। अबढ़ा होताया देर लोगों पृच्छ कोजित एज हम तो जब अच्छा किया है ठीड़ सकता है। बढ़ता जबा ज़रा है, उसकी height में ब्रती हो रही है, weight में ब्रती हो रही है, तो इसको क्या प्राइब हो जाया जाया जाल, उसलिए हम रहा है, बच्चे में development हो रहा है, development जिया नहीं, विकार, इतना समझ में आ लिया, height और weight, age भी इसका एक factor है कि उंग भी development देरे देरे, age बढ़ता है, जैसे जैसे बढ़ेगी, बैसे बैसे height और weight पर effect पड़ता जाल जाल जाएगा, ठीक है, एक छोटे में बच्चे के weight सब्सक्राइब हो रहा है, अगर 10 या 12 kg का बच्चा है, तो उसके बाद, मैं जैसे एक इसाम पर बता रहे है, जादा यादा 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 ह होना सौभा होई है, weight इतना भी हो सकता है, जैसे हम कोई यह नहीं पावंदी कर सती कि 5 लागे बच्चे का weight 10 kg होना चाहिए, या 15 kg होना चाहिए, वो vary कर सता है according to height, ठीक है, जो उसकी height होगी हो, इसके according to weight vary कर सता है, ठीक है, तो physical के नदे कर रहे हैं, तो हम आदा है, तो हम होगी कि इसमें internal और external का क्या होगा है, अभी तब तो height weight तो बाहरी factor है, सीधे-सीधे external दिख रहा है, बढ़ा होगा है, इसमें external और internal दिखने का, जो main purpose है, एक normal सी बात है, एक छोटा सा बच्चा है, हाथ-पैर शरीर के बाहर की बढ़नावत को हम लोग उसकी देख रहे है तो क्या आप बोल सकते हुगे, अगर कोई बच्चा एक सालकार उसके बाद को सीधा 19 सालवार आपको मिले 20 सालका मोगा, तो दोनों के जो heart का shape था, बढ़े बाले के heart का shape था, वो equal रहे हा, छोटे बच्चे का जो उस time पे kidney का shape था, उस time पे kidney का shape था, उस time पे kidney का shape रहेगा इंटर्नल यानि जब बोडी के inside organs की बात कर रहे हैं, जो हमें बले direct way में दिखाई ना दे, बट वो grow कर रहे हैं, हमारी घटिया हो गई, हमारी muscles हो गई, यह सब क्या हो रहे हैं, दिरे दिरे grow कर रहे हैं, हमारे bloods हो गई, blood cells हो गई, हमारी body के अंतर जो भी चीज़ हैं, ज अन्तर्तल का मतलब होता है कि जब शारी लुट विकास हो गहां, यह सिद्यक और बहर दोनों factor में हो सटा है, भाहर रूप से हम तब कंस्यद्र करेंगे, जब भुन पच्चे का height weight में हो अंती आतिक रूप से हम तब कंस्रीडर गरेंगे जब हम इंटर्नल और जो हमें डिरेक्ट वे में डिजिबल नहीं है, जो हमें सीध्य सीध्य नहीं दिखाई देते हैं अब अब बढ़ने हैं अगले पॉइंट की तरफ अर्ला पॉइंट है गाई हमारा कॉगनेटिव कॉगनेटिव की जब मैंने बात करी दिखाई, कॉगनेटिव का हूटर मैंने आपको पहले पी बताया था संग्या, संग्या नहीं नॉलेज ठीक है तो फ्विजिकल डेलप्मेंट है यह क्वांटिटीटिटिटिटिटिटिटिटिटिटिटिटिटिटिटिटिटिटिटिटिटिटिटिटिटिटिटिटिटिटिटिटिटिटिटिटिटिटिटिटिटिटिटिटिटिटिटिटिटिटिटिटिटिटिटिटिटिटिटिटि वो पढ़ाई में वीख हो या पढ़ाई में तेज हो इस वो पढ़ रहा है, कितना वो उसे सीख रहा है, क्लियर हो है वाइस, इस सब किस्पेट करता है उसके mental development, जितना दिमागी तो बच्चा मजबूत हुगा, जितना दिमागी तो और से चीज़ों को जानेगा, उतना ही उस चीज़ों को बैतर दरीगे से सीखिएगा, फिर बता द बच्चे को आप अंचेडर करके चल रहे हैं, तो अलग-अलग बच्चों का लिए में अलग ही उता है, या विकास होता है, वो अलग-अलग ही होगा, हो सकता है कि सीमिलर हो जाए, पर में भी पॉसिबलर हो, ठीक है, कोई गारेंटी नहीं है कि दो बच्चे सेम एज के एक जासा ही बीएव करेंगे, there is no chance for that, वो डिपेंड करता है कैसा एक्मोसफियर में, कैसा वो सोचते हैं, कैसा वो बीएव करते हैं, ठीक है, तो मेंटर टर्मेंट कॉबनेटिव का जीधा सा अथा आपके किससे, मेंटर, ब्रें से, ब्रें लेवर से हैं, ठीक है, अमीरे अबर आईक्यू को माँप सकते हो, यह थिपेंगे, बुद्धी लगधी भोलते हैं, माँप सकते हैं, अब आप इस बाद की गारेंटीगा इस तबी नहीं दे सकते हैं, कि बच्चा अब पढ़ाई पे वीग है, तो यह किसी और फिल्ड में वीग होबा, यह किस फिल्ड मे यह भाश्ट पहत्रीजिंग कर पाएगा, जिस प्रेंट पर उसका बच्चे का इंट्रसवा उस ही फ्रेंट में काम करेगा, उसमें आप आईउड की लेवल पे पोई टीका टिपनी में पर सते हैं, बस आप आईउड अधिए गडिया कर सते हैं, और गडिया काल सकते हैं, कि PC, N , न जाना गाए, तो नाश वालाग थर्ड पैक्टर के आय है PCN न या जी मोटर, मोटर के पर मेने बात करी लिए रिकर क्रियात्मों की, तो क्रियात्मों सान में कोता है गाए, शॉटकर में मैं चलिखा है work abilities, वर्थ एंफिटी इसको अगर में डिफाइन करो, तो कोई शोटा बच्चा है, तो अगो ओम्र के साथ बढ़ा होगा है, तो शुरुआ नहीं क्या चलना सीखाता है, शोटा बच्चा है, पहले वो खड़ा में थोड़ा उठना सीखेगा, बैले में तुनाना सीखेगा, बैठ उच्चा है, छहां कि बच्चे क्या है, ठीक है, हर बच्चे की गरोफ अपनी अपनी होती है, हर बच्चे करने हैं, एक बच्चे को अख़ अख्यम पहले पाता है उसको संबागने के लिए किसी और की जदूबरत लगती है, तो देरे जयसे बच्चा संगार है, laboratories तो जीज क्या बता रही है उसी वर्ग अपलिटीज पर बच्चा कुछ से खाना नहीं हापाता बच्चे को बैलंस पीडिक करवाते हैं तो उसको कोई और चाहिए उसको गुमाने के लिए उसको खिलाने के लिए पर दीरे दीरे क्या होता है एक ताइम अग बच्चा खुद साँ फिल्टी बढ़ा हो तो हुझ से खाना थानी लगता है तो चीज को बताने लगता है.. तो जी ऐसी कानीशन कि जब बैच्च पर अक्षम से सक्षम बन रहा है तो वह क्याल है उसकी वर्क अबलिटी उसकर डैलम यहान आँ नहीं था कि वहां से ब्चच नहीं किस्ट र जलनी है वो क्या है आपका डालमेंट पाथ विकास हो रहा है इस पुरी जलनी में एक चीज़ और गाइज में आपको यह बता दूं कि जब कोई बच्चा होता है अगर कुछ होटा है जोटे में तो कोई फरक नी पढ़ता है बच्चा माप खाना खिला देते हैं चला देते है पर एज के साथ साज जैसे बच्चा बढ़ता है अगर बच्चा पुछ से कर पा रहा है तो उसको फड़ बढ़ता है अगर बच्चा पुछ से कर पा रहा है तो उसको फड़ पा रहा है तो बच्चा पुछ होता है एक साथ उसमें क्या है उसमें क्या है उसमें क्या है उसम और उनका जो confidence level होता है वो थोड़ा गिर नहीं लगता है ठीके गाइज यहां तरह बच्छा इसा नहीं कर रहा है तो उस पर प्यासर पड़ेगा? इसे पर बच्छा कर पा रहा है तो इस पर पर पड़ेगा? positive ठीके गाइज उनके लगाइज नहीं लिखा है एक्सचेंज और thought Θ rhyme करें आप छाहिए बाद में इसको स्क्राइब लेकर सकता है इसको अपने वर्ड स्क्राइब कर सकता है बट आप समझ जब हो रही है कि इन पॉंट्स कहना क्या आशा है जब इस पर समझ के तो आट आवालां दो लिए सकता है तो एक्षिप लग तो थाप्स का कहता है गाईसे सपोस करा मेरी वनशन थाइन, मैं हो पस्टाइब जो लैंग्विज भी उज़ कर रही हूं, मैं हम यह उज़ ने लिगा हैं, जो मुझे थाप्स ने बना तक वह पूँछाने के लिए क्या दरा, पहला बोल पे लिखा और उ यह काम मेरा का in-hand communicate करने का मैंने आप तक इसे पहुंचाती है बट आप इन thoughts को as it is तभी तो receive कर पा रहे हो जब आपकी language same है इन emotion, इन thoughts और इन words को आप जानते हैं अगर यह words आप नहीं जानते होते, यह language आप नहीं जानते होते जो same languages होगी, वहाँ भी किया उसे exchange of thoughts होगी तो जिस society में बच्चा रहता है, वहीं की भाषा ग्रैब करेगा ऐसा नहीं बच्चा यूपी में जन्म लेके, साउथ की भाषा बोल रहा है जो उसे भाषा अपने आसपार से से कही होगी, वही भाषा ग्रैब करेगा, वही भाषा बोलेगा और उस भाषा को बोलने के पीछे का कारण होगा? कि वह अपने thoughts को क्या कर रहा है दूसरे तक पहुचा रहा है अब सबसकर है कोई बच्चा है उसे बोलना आ गया हैं से पानी दे या हो अगर उसे आप कोई छीज बता को भाषा करना चाहरें कि वह को Grassi बता इस अबाते है। वह उसान केका, वही भाषा ग्यान दिसकशन करें किसे शांत रहना था या करना था जहां पर मैचॉरिटी लिवल की बात आ जाएगी लाइज वहां पर छोटा बच्चा कुछ नहीं बोल पाएगा उसा तो समझ में ही याएगा ये चीज हुई ही क्या है पर अगर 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 15-16 साल के बच्ची के साथ डिसकुशन करने बैठ थो बहुत कहसा इसके आपने आप को पर तो जो सीखिया को उन यhou मैट आपने प्रॉशर्क पनी चूण साथ जोड़ करना तो जब लेंग्वेश चानल के सामने के बरी दीहां कि अदय दिया को helfen जे शेयां को जब वीचार घ्षरीन सामने से आते हैं सबरु मोई भी और वो बहतरी तरीके से आपके सामने आई है, तो उस चीज़ के होता है गाई, एक अलग इंपक्त पड़ता है, अगर सब्सक्राइब दो दोस्ते हैं, ठीक है, दोनों आपस में बात कर रहे हैं, एक पहला प्रॉब्लम में आप दूसरा से सजेशन दे रहे हैं, तो अगर पह तो अच्छी बात बोलने के बाते हैं, अगर आपने पढ़ाया तो आपका बच्चों को समझ में नहीं आए Вас, पसंद नहीं There's a video to be aad, तो यह क्या है negative effect A है इसका positive impact तो यह दोनों चीज़ों को कौन जोड़ रहा है language जब language में thoughts को आप एड़ करके बहतरीन level पे एक दूसरे के सामदे रख रहे हो और खुद से confidence मैसूस कर रहे हो तो वो क्या है एक लेवल आप development ठीक है गाई यहाँ पर लाइंग्विज से कुंभ अब यह मत सूचेगा कि 10 साल का बच्चा आपने thought को बहुत अच्छे लेवल पर बता पाएगा नहीं उसमें भी पर्टिकुलर मैंने कहा ना proper channel है sequence chain है तीन साल का बच्चा एक साल का बच्चा ममम करता है तीन साल का बच्चा शब्दों को जोड़ देता है मुझे पानी चा यह sequence में चला है तो यह sequence में चला है तो जब अपने words को जोड़ पा रहा है एक sentence कंवर्ड कर रहा है और sentence कंवर्ड होने के बाद उसे thought के साथ मिक्स करकर एक अच्छे लेवल पर पर प्रोशेट कर पा रहा है तो इस condition में क्या आ जाता है like development of language यानि उसमें भाशा का विकास अच्छी तरीके से हो सकता है जितने ही हमारा साइस्टेगार होते हैं जो poetry अगरा लिखते हैं जो books अगरा लिखते हैं वो क्यों ऐसा लिख पाते हैं उनके language में तिनी बहतरीन कमांड हो जाती है कि अपने सोच को उन सब्दों के जाल में पिरो होते हैं और आपके सांद में अच्छी अच्छी तरीके से होगी क्योंकि इसके पास शम तो कोश इतना बड़ा हो जाएगा ठीक है गाइस उम्मी राते हैं इतना समझ में आया होगा इसके बाद आगे बढ़ते हैं अगला जो point है यह है आपका point emotion ठीक है यहां से आप तदा तर देखते जाएगे कुछ शोड़र लोग बी सी एंड अलो यह हो गया अब यह पर हम लोग आ चुते हैं इसके बात होती है emotional चाहिए emotional इमोशनल इमोशनल पर मैं इसलिग सिल्ग सिल लिखा है feeling emotions की शायद नहीं आपको पता चले emotional feeling तो नहीं कीजिए यह भावना है संबेग हिंदी में चाहिए उसका अपनी emotion पर कंट्रोल लिए उसका अपनी जिद पर कंट्रोल नहीं उसका अपनी demand पर कंट्रोल लिए उसका अपनी डिमांड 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 पर कंट्र प्रणोबन दिये जाते थें ठेक है किसी अत्छे काम के बदले और नेगटिव काम के बदले को इसे बदले आपको फीडबाइक रहें कोई गलत काम किया उसके फल्स वरूप आपको दंड बिल गया कोई अच्छा काम कर आपको पुरुसकार बिल गया तो पुरुसकार और दर्ड दरू क्या है एक पॉलिटिव और नेगेटिव एसपेक्ट है यह डिपेंड करता है कि बच्चा उसको किस तरीके से लेता है तो उसी इमोशन पेस चीज का डिरेक्ट असर पड़ता है तो छोटा बच्चा मैंने आपको बताया दूसे तीन साल का क करते हैं जिदकर गाने नहीं मुझे यह चाहिए रही चाहिए यह चाहिए यह चाहिए फिर आट से दर साल कर पचल थोड़ा सामयचर हो जाता है तो कोशिश करता है नों नॉर्मली बात रिग करो पंद्रा सो सॉलरा साल तक ऐस तक बच्चों की जितकर में नातिया फिर उस वो उन दोनों के बीच का difference कर बाते हैं और बहुत आराम से इस चीज को टैटल कर लेते हैं, अपने emotions को टैटल कर लेते हैं उनकी जो feelings हैं उनकी control में आती हैं इस लोगों के क्या, उनकी पास emotion भर-बर के होते हैं जैस लोगों के क्या, emotion थोड़ी कम होते हैं emotion थोड़ी कम होने का मतलब वो चीजें सब्स्ट्रेश कर लेते हैं थोड़ा सा दबा देते हैं ठेकें, इतना चीज क्रिए होगा है पर emotion को balance कर पाना यह बहुत important है अगर आप में development हुआ है, emotional development हुआ है तो इसका सीधा सामथ लगा है कहां पर आपको खुश होना है कहां पर आपको दुखी होना है कहां पर आपको गुषा गरना है कहां पर रोना है यह सब चीजी आपको पता है अरुंके जाने का इसके अर्चा है, अगर वह खुशा नहीं जालएक? तो क्या यह emotion maturity है उन लोगों को रगता है कि जो हमारे चाप आसपास का surrounding है उसके बिहाँ पे हमा गुस्टा आया है otherwise ऐसा है but maturity का मतलब दाइर यही है कि आपके जो emotions हैं आपके अपने control पे हैं आपको चाहरो तरफ की वज़े से गुस्टा नहीं आता है आप स्वयम से गुस्टा करना चाहते हैं इसलिए आप गुस्टा करने तब वो maturity है अगर आप गुस्टा नहीं करना चाहते हैं सामने वाला क्या कर रहा है क्या नहीं इस बात का फरक नहीं पड़ता आपका self पे control है मैं चाहता हूं मैं गुस्टा करूँ तो मेरा मुद पे control है मैं चाहता हूं मैं गुष्सा नहीं करूँ यह मेरा मुझ पर कंट्रोल है तो जब मेरी feeling मेरे emotion मुझे depend करते हैं और मेरे decisions को follow करते हैं तब जाके मेर मेरे maturity है maturity वो गठी डर्गी होगी कि सामने वाला कुछ बोल रहा था मुझे गुष्सा आगया तो यह feeling आपके अपने हाद में कंट्रोल नहीं सामने वाले के situation पर कंट्रोल है कि situation जैसी होगी वैसे आप हो जाएगी तो यह control आपका आपने में नहीं situation का आप पर है यह बहुत बारिक पोइंट है guys आज कल हम लोग इस चीश को नेगलेट करके चलते हैं, हम लोगों को लगता है कि बस जो हम कहना है वही सही है, हम कहा रहे हैं वही सही है का मतलब कि हमारी mental level इस तरीके की हो चुकी है कि हमारा जो emotional level का development है, वो शायद हम लोग देखना है इक पर बूल गया है, तो उसको analyze करना, बच्चे का वो development analyze करके आग understanding with others, अब आप इस जीट को समझेए, social का मतलब होता है सामाजी, development मतलब विकास, तो जब सामाजीक विकास के हम बात करेंगे, तो सामाजीक विकास आप कैसे चंट्रीडर करेंगे, लाइज, सीधी इसी बात है, एक बच्चा है जब तक वो अपने पैरेंट के साथ है, क्या गार कर रहा जा नहीं, वो उन लोगों तक ही सीवील है, बट फिर जैसे जब बच्चा बड़ा होता है, अपने आज परोज में जाता है, मुहने में जाता है अदर्स की घर जाता है, फिर उसके बाद एक टाइम आता है, बच्चा स्कूल जाता है, तो सामाजीन नहाज तक ह बट एक अच्छे गासी एज का बच्चा यानि स्टुटेंट जो भी आप अंडर करके चलो 18 तू 18 प्लस हम भोग लिके चलते हैं या 16 प्लस जहां से अच्छे तरह में कैसी है एक बच्चा है अगर इस तरह से बात करना है अन्ट तो सीथे आप हैसाथ कि उस और गलत का डिफ्रेंस पता है उसे यह फरक नहीं पढ़ता है कि जुचार मोग किस काम को करें, उसे यह फरक पढ़ता है, जो उसके इंकर आपने एजुकेशन डाल लिया है, उसको एक अच्छे लेवल पर पढ़ा दिया है, तब उस पे क्या डिपेंड करता है कि वो खुद से कैसा सुचता है, फिर वो चा उसके अंडरस्टाइड़ आदर, तो सोसाइटी में वो अपने ब्लोगों के साथ, अपने कम्यूटी के साथ, अपने परिवार वालों के साथ, अपने फिल्ल संकत के साथ, किस तरीके से डील करता है, वो क्या है, उसका सोशल डेवलपेंट, अगर मैं नठीडल करूँ एक अपने बच्चा है, उसको आप टॉफी दे दो, तो दो टाइप में सकते हैं, एक बच्चा होगा जो बोलेगी पिछे टॉफी दे दे, नहीं देगा, बना कर देगा, और एक दूसरे हांप पर बच्चा होगा, वो तुरन बोलेगा ले लो, ठीक है, तो दो तरीके के बच् उसे पाए उसे पता है कि शेरिंग क्या होती है कि के यह साथ बास्ट नहीं हुआ होता है जब उसे शेरिंग पताएगा यह उस टाइंप अगर बच्चा क्या डील कर रहा है सपोस्कर आगर दस साल के बच्चे सा अब टौफीं बोले कि मिर्गु दे ले और वो ना दे, तो यहां भी कहा है उसकी social, जो social development है उसका भी इतना ग्राप नहीं हुआ है, ग्रोव नहीं हुआ है, again guys, मैं फिर से आपको यह कह रहे हूं, कि हर बच्चे का development वैरी कर सकता है, हर person to person development क्या करता है, वैरी करता है, तो ज़रूरी की कि 10 साल का बच्चा दानवी करना हो जाएगी, तो यह आपने पाफिमा की है, तो मेरे पाँ चॉपलेट है, वो भी दे दो, ज़रूरी नहीं ऐसा हो, but possibility दो चीजों की है, या तो वो देगा या नहीं देगा, अगर तीन साल की उमर में उसने नहीं थी और दस साल की उमर में उसने चॉपलेट दी यह कह जाएगे कि sharing is important, sharing is must, sharing is caring, जो भी कोण सम्भी उसकरते हैं, तो बच्चे में क्या हुआ है गाईगा है, डवल्मेंट हुआ है और तीन साल की उमर में वो चीज़ दे रहा था, दस साल की उमर में उसा चाना काल आगे कि नहीं मुझे सब बचा कर रखना है, मुझे को कुछ तो यह क्या है गाईगे, एमोशन का डवल्मेंट हुआ है, अगर आप समाज में रह रहे हैं और अपने भाई बेदों के साथ चीज़ नहीं कर रहे हैं, तो यह शोचल डवल्मेंट नहीं है, यह पॉजिटिव एसपेक्ट नहीं है, एक नेगेटिव एसपेक्ट है, कॉमन है, सबके बीचे लगा देना है, ठीक है, उमीद है आपको डाइम, इंशन आफ डवल्मेंट क्लियर हो गया होगा, अब हम डवल्मेंट क्लियर कर चुके हैं, एक बार आप चाहें तो आप स्कुलिंशॉट ले सकते हैं, और अगर आपको इस वीडियो में बढ़ाते ह तो आप कॉमेट सक्षिन पर लीप कर सकते हैं, आपको वहाँ पर आपसर कर दोगे, अब आप स्कुलिंशॉट लें दीजिए, गाइस, उमीद हैंचे जितना मैंने अभी तक आपको पढ़ाया, उतना आपको सब समझ में आया होगा, इसके बाद गाइस, अब वीडियो पा बूथ में जादा डिफ्रेंस नहीं है, पर कितना डिफ्रेंस है और क्या डिफ्रेंस है, यह हमारी वीडियो वाली पढ़े के, तैंक यू पर लाइक, शेयर और सब्क्राइब और ओन चैनल, जै मादेव